जयपुर में कांग्रेस के प्रवक्ता gaurav ballav ने आज नरेंद्र मोदी सरकार के ऊपर बड़े आरोप लगाए हैं। हमारे साथ बात करने के लिए खुद gaurav ballav हैं। gaurav ballav जी, ये बताएँ कि जिस तरह से राफेल का मामला सामने आया, आपने कहा कि ऑपरेशन कवर अप चल रहा है, ऐसा क्यों?
देखिए, मैं तो डेट वाइज सिलसिलेवार तरीके से बात करता हूं। 4 अक्टूबर 2018 को भारतीय जनता पार्टी के दो भूतपूर्व कैबिनेट मंत्री और देश के एक वरिष्ठ वकील ने ये सीबीआई में शिकायत करी कि राफेल में भ्रष्टाचार हुआ। उसके सप्ताह भर बाद 11 अक्टूबर 2018 को मॉरिशस की सरकार ने ये बताया कि राफेल में जो लेन देन हुआ है, जो बिचौलिए हैं, उसके सारे दस्तावेज सीबीआई को सौंपे। 23 अक्टूबर 2018 को सीबीआई डायरेक्टर का तख्ता पलट मध्य रात्रि 12 बजे हो जाता है। मैं हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा, दुनिया में कोई ऐसा देश बता दो जहां की सरकार अपने अधिकारियों का तख्ता पलट रात को कर दे। मैंने तो नहीं सुना। पर तो ये क्रोनोलॉजी है या ये ऑपरेशन कवर अप है, ये संयोग है या प्रयोग है? प्रधानमंत्री जी, इसके बारे में अपना मत बताइए कि क्यों ये एक ही महीने में एक के बाद एक जब इवेंट हुए तो क्या आपको ये डर लग रहा था कि सीबीआई के सामने आपके भ्रष्टाचार का मामला सामने आ जाएगा, इसलिए आपने रातों रात सीबीआई के डायरेक्टर आलोक वर्मा को हटा के नए डायरेक्टर को बना दिया? दूसरा तथ्य ये है, और वो भी इंपॉर्टेंट तथ्य है, कि ईडी ने 26 मार्च 2019 को छापेमारी की। सुशेन गुप्ता नामक जो बिचौलिया है उसके यहाँ घर पे और ऑफिस में छापेमारी हुई। उस छापेमारी में क्या दस्तावेज मिले? उस छापेमारी में मिला बेंचमार्क प्राइस डॉक्यूमेंट, जिसके आधार पर राफेल की कीमत का निर्धारण हुआ। उस छापेमारी में क्या दस्तावेज मिले? एक एक्सेल शीट मिली जिससे यह पता चला कि राफेल के कैलकुलेशन कैसे हुई है, क्योंकि 526 करोड़ का जहाज जो कांग्रेस की यूपीए सरकार खरीद रही थी, वही राफेल जहाज मोदी सरकार ने 1670 करोड़ रुपए में खरीदा।
गौरव जी, आपने कहा कि पूरे जो कॉन्ट्रैक्ट था राफेल को लेकर, उसमें से मोदी सरकार ने corruption clause, no corruption clause को हटा दिया। क्या आरोप है इसके पीछे आपका? क्या आपको लगता है कि सरकार को डर था किसी बात का?
क्या आपने आज तक कोई बड़ी डिफेंस डील में नो करप्शन क्लॉज की एब्सेंस देखी है? नो ब्राइब क्लॉज की एब्सेंस देखी? क्यों हटाया गया? और यूपीए का जो डॉक्यूमेंट था, जो टेंडर डॉक्यूमेंट था, उसमें no corruption clause, no bribe clause, no commission clause उस टेंडर डॉक्यूमेंट में था। ये क्यों हटाया गया? ये किसके कहने से हटाया गया? और जिस तरह से दस्तावेज आ रहे हैं सामने, अभी फ्रेंच की जो मीडिया पार्ट है उसने कहा पैंसठ करोड़ रुपए का जो बिचौलिए को दिए गए हैं। मैं कह रहा हूं ये पैंसठ करोड़ का नहीं है भ्रष्टाचार, ये इकतालीस हजार दो सौ पांच करोड़ का भ्रष्टाचार है, जिसमें 136 जहाज को पहले 126 जहाज को पहले तो 36 किया गया, 526 करोड़ के जहाज को 1670 करोड़ किया गया, सीबीआई का तख्ता पलट किया गया ताकि वो कवर अप हो जाए।
आपको जो डॉक्यूमेंट मिले सुशेन गुप्ता के घर पे, उसमें एक बहुत अहम डॉक्यूमेंट मिला, उसमें यह लिखा हुआ है, Dassault कंपनी को सुशेन गुप्ता लिख रहा है कि मैं आपको हिंदुस्तान के पॉलिटिकल हाईकमान से मीटिंग करा सकता हूं। कौन है वो पॉलिटिकल हाई
गौरव जी, आपने कहा कि 2014 में जब आपकी पार्टी की सरकार थी तब षड्यंत्र हुआ था। षड्यंत्रकारियों में आपने कहा कि विनोद राय पहले नंबर पे थे और आपने बड़ी बात जो इल्जाम लगाया वो कहा कि उनके बदले में उनको आपने कहा कि ब्यूरो बोर्ड बैंक का चेयरमैन बनाया गया है।
बैंक।
ये जो आपने कहा, इसके पीछे आ, क्या कोई आपके पास तथ्य है? क्या लगता है आपको आ, विनोद राय के ऊपर आपने ऐसा आरोप क्यों लगाया?
देखिए, विनोद राय ने क्या कहा था और डॉक्टर मनमोहन सिंह पे इल्जाम लगाया, जिनके ऊपर कोई इल्जाम टिक ही नहीं सकता। एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ का कोल स्कैम की बात करी, सीबीआई की अदालत ने कहा कि इस तरह का कोई स्कैम ही नहीं हुआ, और आज स्वयं विनोद राय माफी मांगते हुए घूम रहे हैं, स्टाम्प पेपर पे अनकंडीशनल अपोलॉजी लिख रहे हैं। और उनको क्या मिला इसके, इन सब करने के तहत षड्यंत्रकारी को? इस षड्यंत्रकारी को पद्मा अवार्ड मिले, पद्म भूषण। इस षड्यंत्रकारी को मिनिस्टर ऑफ स्टेट का दर्जा मिला यूनियन गवर्नमेंट का, जिसमें बैंक बोर्ड ब्यूरो, जिसमें कि सरकारी बैंकों के चेयरमैन और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर चुनने की जिम्मेवारी दी।
एक आखिरी सवाल सर, क्या आपको लगता है कि 2014 की जो आपकी पार्टी की सरकार थी वो बीजेपी के नैरेटिव को काउंटर करने में विफल रही उस समय, इसलिए वो सत्ता से आज भी केंद्र में बाहर है?
देखिए, विफलता नहीं है ये, हमारी क्या आदत है, हम ढिंडोरा नहीं पीट सकते, वो हमारे कल्चर नहीं है, वो कांग्रेस का स्ट्रक्चर नहीं है, राहुल गांधी जी का हमको बताया हुआ नहीं है, गांधी फैमिली की कल्चर नहीं है। ये हमारा स्ट्रक्चर है, ये हमारी सोच है, ये हमारी आइडियोलॉजी है। हम काम में विश्वास करते हैं, ढिंडोरे में नहीं। दूसरी तरफ एक आइडियोलॉजी है जो काम कुछ नहीं है, बस बजाते रहो ढोलक।
तो कांग्रेस के प्रवक्ता ये कहते हुए कि भाजपा केंद्र की सरकार ऑपरेशन कवर अप में इसमें समय लगी हुई है, राफेल को लेकर वो कई बातें कह रहे थे जिसको उनका कहना है कि इनके हिसाब से स्पष्ट करता है कि राफेल में बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ देवंकुर वधावन, जयपुर।